हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। तो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से आपके YouTube channel S G pharma study material में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम B.Pharm 7th semester के वीडियोस को स्टार्ट किए थे, जिसमें हम दो सब्जेक्ट, अ, अभी डिस्कस कर रहे हैं। एक आपका instrumental method of analysis and दूसरा आपका pharmacy practice. तो आज हम pharmacy practice के बारे में ही डिस्कस करेंगे, जिसमें हम पहला यूनिट स्टार्ट कर दिए थे, जिसमें कुछ टॉपिक डिस्कस भी हो गए थे। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके आप उसको देख लीजिए, तो आपको ये वाले टॉपिक भी अच्छे समझ में आ जाएंगे। तो हमने बताया था यूनिट फर्स्ट में आपके चार टॉपिक थे, पहला, दूसरा, ये एंड तीसरा, ये डिस्कस हो गया था। लेकिन हमने बताया था तीसरे टॉपिक में एक टॉपिक और छिपा हुआ है जिसका नाम है drug interaction. ठीक, तो आज हम इसके बारे में स्टडी करेंगे, इसके बारे में हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको इससे रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। एंड फ्रेंड्स, आपको इस चैनल पे वीडियो कंटेंट के साथ साथ नोट्स कंटेंट भी प्रोवाइड किए जाएंगे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, जिसका लिंक हमने ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, यहाँ इस चैनल पे आपको हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे एंड साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि आपको कम टाइम में आप पढ़ने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो फ्रेंड्स, आइए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा टॉपिक आज का क्या है, drug interaction. इसमें हमको जैसे हम अभी इसके पहले इसमें क्या था, adverse drug reaction, इसमें आपको क्या पढ़ना था, इसका इंट्रोडक्शन एंड classification. ठीक फ्रेंड्स, अब इसमें हमको क्या पढ़ना है, drug interaction के बारे में, इसका इंट्रोडक्शन एंड ये beneficial interaction, adverse interaction and pharmacokinetic drug interaction, जो कि इसका एक ही टाइप है ये drug interaction का। ठीक, एंड लास्ट में क्या पढ़ना है हमको, method for detecting drug interaction, जिसमें आपके आते हैं spontaneous case report and record linkage study. ठीक, एंड लास्ट टॉपिक आपका आता है adverse drug reaction reporting and management. ये टॉपिक हमको यहाँ से यहाँ तक इस वीडियो में हमको देखना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं drug interaction के इंट्रोडक्शन की। तो जैसे आप adverse drug reaction के बारे में पहले पिछले सेमेस्टर में पढ़ चुके होंगे, वैसे drug interaction के बारे में भी आप पिछले सेमेस्टर में छोटा मोटा डेफिनेशन के टाइप जैसा आप पढ़े होंगे, लेकिन यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स में आपको पढ़ना है। तो फ्रेंड्स, drug interaction क्या होता है कि drug interaction क्या है कि, अ, जब कोई दो ड्रग, या जरूरी नहीं है दो ड्रग, मीन्स, अ, एक ड्रग हो दूसरा कोई अनदर पोर्शन हो, ये इस पे इफेक्ट करता है। और ये जो हमारा जो पहला ड्रग है तब इसके क्या होता है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन पे कोई इफेक्ट होता है, तो वहाँ पे क्या बोलते हैं, drug interaction. मान लीजिए हमारा ड्रग है, कोई प्राइम ऑब्जेक्ट है, ड्रग है, ठीक। अब ये दूसरा हमारा कुछ भी हो सकता है, ड्रग भी हो सकता है, फूड भी हो सकता है, बीवरेज भी हो सकते हैं, सप्लीमेंट भी हो सकते हैं, ये कुछ भी हो सकता है। ये जब कोई हमने ड्रग इंटेक किया, अब ये बाकी चीज़ें जब इस पर क्या करें, इसके फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट फार्माकोलॉजिकल एक्शन पे इफेक्ट शो करें, ठीक, तो उसको हम बोलते हैं drug interaction. अब फ्रेंड्स ये इफेक्ट आपका बेनिफिशियल भी हो सकता है, आपकी बॉडी के फायदेमंद के लिए भी हो सकता है, टॉक्सिसिटी भी शो प्रोड्यूस कर सकता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इंटरेक्शन भी हो सकते हैं, ठीक। तो इसको, इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, drug interaction बोलते हैं। अगर हम डिफिनेशन के तौर पे देखें तो drug interaction may be defined as a modification in a drug intensity और extent of pharmacological action of a one drug या of one drug by another portion, और ड्रग भी हो सकता है, फूड, बीवरेज एंड सप्लीमेंट, ठीक। मीन्स जब इन सब के कारण किसी एक ड्रग के इंटेंसिटी या फार्माकोलॉजिकल एक्शन पे कोई इफेक्ट होता है, मॉडिफिकेशन होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, drug interaction बोलते हैं। अब फ्रेंड्स इनको यहाँ पे अलग अलग नाम दिया गया कि जिसका फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट हुआ है, मॉडिफिकेशन हुआ है, उसको बोल दिया गया ऑब्जेक्ट, क्या, ऑब्जेक्ट ड्रग, ठीक। एंड जो इफेक्ट किया है उसको बोल दिया गया प्रीसिपिएंट, ठीक। इसको बोला गया ऑब्जेक्ट, इसको बोला गया प्रीसिपिएंट। मीन्स हम कह सकते हैं कि जिस, जो ड्रग इफेक्ट हुआ है, जिसका, जिस ड्रग का फार्माकोलॉजिकल एक्शन मॉडिफाई हुआ है, इंटेंसिटी मॉडिफाई हुआ है, उसको क्या बोला गया, ऑब्जेक्ट, एंड जिसने किया है उसको बोल दिया गया प्रीसिपिएंट। मतलब यहाँ पे जो फूड या बीवरेज या सप्लीमेंट या ड्रग किए होंगे उसको क्या बोलेंगे हम, प्रीसिपिएंट बोलेंगे, ठीक फ्रेंड्स। और हमने पहले बताया कि इसका रिजल्ट आपके लिए बेनिफिशियल भी हो सकता है एंड हार्मफुल भी हो सकता है, ठीक। मतलब जो drug interaction होगा वो आपके लिए बेनिफिशियल भी हो सकता है आपकी बॉडी के लिए एंड हार्मफुल भी हो सकता है। ये भी हम आगे देखेंगे एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल में, ठीक। तो हमारा था क्या, इंटरेक्शन, drug interaction का इंट्रोडक्शन। अब आता है इसका क्लासिफिकेशन। फ्रेंड्स अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें drug interaction की, तो इसको फॉलोइंग थ्री कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला आपका बेनिफिशियल drug interaction, दूसरा आपका adverse drug interaction, तीसरा आपका मैकेनिज्म drug interaction, ठीक। एंड फिर फिर मैकेनिज्म drug interaction को फर्दर दो सब कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, pharmacokinetic drug interaction and pharmacodynamic drug interaction. Friends अभी आपको वहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे जब आप जाएंगे तो आपको एक इस, इसका एक अच्छा सा हैंड रिटन नोट्स मिलेगा, ठीक। ये तो हम आपको हेडिंग लिखे हैं बस समझाने के लिए, ठीक। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बेनिफिशियल drug interaction के बारे में, ठीक फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स बेनिफिशियल नाम से पता चल रहा है कि बेनिफिशियल मतलब जो हमारे लिए क्या हो, बेनिफिट हो, हमारे लिए फ़ायदेमंद हो, ऐसा इंटरेक्शन मतलब दो ड्रग का आपस में ऐसा रिएक्शन जो हमारे बॉडी में अच्छा काम करे, ऐसा नहीं कि उसका कोई टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस हो, वो हमारे बॉडी के लिए बेनिफिशियल हो, ठीक। उसको वहाँ पे उसको हम क्या बोलेंगे, beneficial drug interaction. And friends इसको हम एक नाम से और जानते हैं, इंटेंशनली। क्या फ्रेंड्स, इंटेंशनली या इंटेंशनल, मतलब कि इसको हम अपने इंटेंशनल इच्छा अनुसार भी इसको हम कभी कभी कर दिया बॉडी में किया जाता है, ठीक। ऐसा नहीं कि ये अपने आप हो जाता है, कभी कभी इंटेंशन से भी इसको, इसको किया जाता है। जैसे कि हम एग्जांपल की बात करें, आपको मैं एक टेबल दिखाया यहाँ पे, एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे जैसे अगर हम दो ड्रग की बात करें, एक पेनिसिलिन है, एक आपका प्रोबेनेसाइड है, ठीक। ये पेनिसिलिन क्या आपका एक एंटीबायोटिक है, प्रोबेनेसाइड क्या है, एक सल्फा सल, सल्फोनामाइड है जो कि गाउट आर्थराइटिस के लिए यूज होता है। तो अगर इन दोनों को कंबाइन में हम देते हैं पेशेंट को तो हमारा जो पेनिसिलिन की एक्टिविटी है वो इन्हांस हो जाती है, ठीक। तो हमारे लिए क्या है, बेनिफिशियल हुआ। और दूसरे एग्जाम्पल की बात करें, जैसे आपका रिफाम्पिन है एंड आइसोनियाजिड, आप पिछले सेमेस्टर में पढ़ चुके होंगे एंटी ट्यूबरकुलोसिस के ड्रग कैटेगरी ड्रग हैं। तो अगर इन दोनों कंबाइन देते हैं तो क्या होता है, prevention of emergency of resistance, मतलब जो इनके खिलाफ बॉडी में रेजिस्टेंस होता है उस, उसको क्या करता है, प्रिवेंट कर देता है, ठीक। तो ये भी हमारे लिए भाई आ, आ, क्या हुआ, बेनिफिशियल हुआ। नेक्स्ट एग्जांपल की बात करें, सल्फामेथॉक्साजोल एंड ट्राइमेथोप्रिम में भी एंटीबायोटिक है, ठीक, जो कि क्या होता है, सिनर्जिस्टिक एक्शन देता है। मतलब सिनर्जिस्टिक एक्शन क्या होता है अभी हम आपको आगे बताएंगे, ठीक। नेक्स्ट आपका आता है जेंटामाइसिन या कार्बेनिसिलिन। अगर इन दोनों को हम कंबाइन देते हैं तब भी क्या होता है, enhance the activity against the pseudomonal infection, मतलब जो स्यूडोमोनल इन्फेक्शन होते हैं उनके अगेंस्ट इस इनकी एक्टिविटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ये भी हमारे लिए बेनिफिशियल हुआ। तो ये था हमारा बेनिफिशियल drug interaction है, इसका कुछ एग्जाम्पल, ठीक। अब आता है आपका नेक्स्ट कौन सा, adverse drug interaction. अब यहाँ पे नाम से चला है एडवर्स, मतलब कोई साइड इफेक्ट जरूर दिख रहा होगा हमको इस रिएक्शन में, मतलब यहाँ पे जो आपस में ऑब्जेक्ट एंड प्रेसिपिटेंट का आपस में रिएक्शन हो रहा है उसमें हमको कोई एडवर्स इफेक्ट देखने को मिलेगा, ठीक। तो हम इसको हम इसमें हम क्या कर सकते हैं कि adverse interaction can be defined as the drug interaction where one drug oppose और adversely modify the pharmacological effect of another drug. मतलब इसमें क्या होता है, कोई एक ड्रग का फार्माकोलॉजिकल एक्शन मॉडिफाई होता है और उल्टा होता है, मतलब ये करना चाहता है कुछ सही तो हो जाता है कोई गलत, किसके कारण, कोई अनदर ड्रग जब इस, इसके साथ रिएक्ट कर जाता है तब, ठीक, मीन्स एडवर्स इफेक्ट दे देता है हमारे बॉडी में, ठीक। तो उसको हम क्या बोलते हैं, adverse drug interaction. और इसमें क्या होता है कि जिस हम इंटेंशन से कोई प्रिस्क्राइबर प्रिस्क्राइब किया है ड्रग को, मीन्स कोई ड्रग प्रिस्क्राइब किया है भैया ये पेन किलर है, इस, इसका थेरेपेटिक एक्शन क्या है, पेन किलर है, लेकिन वो हम हमको नहीं मिल पाता, वो फेलियर हो जाता है इस इसमें, ठीक, हमको पेन पेन रिलीवर नहीं मिल पाता, कुछ और साइड इफेक्ट मिल जाता है, तो वो हमारा इस कैटेगरी में आएगा, adverse drug interaction में आएगा। और जो कि ये अनवांटेड होता है, मतलब इसको हम ऐसा नहीं कि इसको हम चाह रहे हैं तब होगा, ये अनवांटेड होता है, ठीक, अनएक्सपेक्टेड होता है, ठीक। एंड इसलिए क्या होता है कि इसमें जो प्रिस्क्राइबर होता है उसको इसके बारे में बहुत जानकारी होना ज़रूरी होता है, ठीक। मतलब कोई प्रिस्क्राइबर प्रिस्क्राइब कर रहा है कि भैया इसको इसके साथ मत खाना, मान लीजिए कोई ड्रग है वो दूसरे फूड के साथ, कोई फूड है उसके साथ ही रिएक्ट कर दिया, ठीक। जैसे अगर हम एक सिंपली से एग्जांपल की बात करें, आपने सुना होगा टेट्रासाइक्लिन को मिल्क के साथ नहीं दिया जाता, ठीक, क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स चिलेट का फॉर्मेशन कर देता है। तो अगर कोई प्रिस्क्राइब प्रिस्क्राइबर इसको प्रिस्क्राइब करे भैया आप टेट्रासाइक्लिन दे रहा है, तो उसको ये बताना बहुत ज़रूरी रहेगा पेशेंट को कि इसको आप मिल्क के साथ मत खाइएगा, ठीक। तो इस इसके लिए प्रिस्क्राइबर को भी अवेयर होना बहुत ज़रूरी होता है। अब अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें, adverse drug interaction के एग्जाम्पल की बात करें, तो आपका यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल, जैसे अगर डिजिटैलिस को हम रिजर्पाइन के साथ कंबाइन दे रहे हैं, ठीक, तो क्या हो सकता है, कार्डियक अरिथमिया हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो रिजर्पाइन फ्रेंड्स, रिजर्पाइन डिजिटैलिस, ये दोनों क्या होते हैं, ये कार्डियक टाइप के, अ, एल्कलॉइड कैटेगरी के ड्रग होते हैं जो कि कार्डियक में यूज होते हैं। अब ये भी आपका दे दिए, ये भी साथ में दे दिए, तो भाई जाहिर सी बात है, एक तो हम कार्डियक को ठीक करने के लिए देते हैं, अब आप दोनों साथ में दे दें एल्कलॉइड को तो क्या हो जाएगा, बल्कि कार्डियक अरिथमिया हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा कार्डियक, ठीक। दूसरा आपका आता है टॉलब्यूटामाइड एंड सल्फामेथॉक्सोल। अब इसको अगर कॉम्बिनेशन देते हैं, यहाँ पे क्या है, जो टॉलब्यूटामाइड है ये क्या होता है, ये हाई ब्लड शुगर को कम करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक। अगर इसके साथ हम सल्फामेथॉक्सोल दे देते हैं तो बल्कि क्या होता है, सीवियर हाइपोग्लाइसेमिक बहुत ही ज़्यादा कम कर देता है लेवल को, ब्लड शुगर लेवल को, जिससे हमको क्या क्या देखने को मिलता है, हाइपोग्लाइसीमिया देखने को मिल जाता है, ठीक। तो ये भी हमारा एडवर्स इफेक्ट है भाई। अब नेक्स्ट क्या एग्जांपल क्या है, लीवोडोपा प्लस पायरिडॉक्सिन। अगर लीवोडोपा के साथ पायरिडॉक्सिन कॉम्बिनेशन में देते हैं तो क्या हो जाता है, जो लीवोडोपा का थेरेप्यूटिक इफेक्ट है वो कम हो जाता है। अब लीवोडोपा फ्रेंड्स क्या है आपका, लीवोडोपा पार्किंसन डिजीज कैटेगरी का ड्रग है जो कि आपके सी एन एस डिसऑर्डर में यूज होता है, ठीक। एंड पायरिडॉक्सिन क्या होता है कि जो विटामिन बी सिक्स जो डिफिशियंसी होती है उसको ट्रीट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो अगर इन दोनों को हम कॉम्बिनेशन में देते हैं तो आपका जो लीवोडोपा का थेरेप्यूटिक इफेक्ट है वो क्या होता है, कम हो जाता है। तो ये भी आपका बेनिफिशियल हुआ नहीं हुआ ना, ये आपका क्या हुआ, एडवर्स इफेक्ट हुआ भाई। तो ये आपका तीसरा क्या था, adverse drug interaction, ठीक। अब आपका आता है लास्ट मैकेनिज्म drug interaction. अब मैकेनिज्म इंटरेक्शन में आप ये पहले भी पढ़ चुके होंगे, तो मैकेनिज्म में दो आते हैं, एक फार्माकोकाइनेटिक आता है, एक फार्माकोडायनेमिक आता है। अब अगर हम फार्माकोकाइनेटिक की बात करें, मीन्स ऐसे drug interaction जो फार्माकोकाइनेटिक काइनेटिक पे इफेक्ट करते हैं। अब आप जानते हैं फार्माकोकाइनेटिक में चार चीज़ें आते हैं, ए डी एम ई, ये तो आपने बहुत बार सुना होगा, ठीक, absorption, distribution, metabolism and excretion, ठीक, जो हमारे इन चारों पे इफेक्ट करता है कोई भी drug interaction, तो हमारे किसके अंदर आते हैं, फार्माकोकाइनेटिक के अंदर आते हैं। ऐसे ही सिंपली आपका आपका आता है फार्माकोडायनेमिक। फार्माकोडायनेमिक मतलब कि जो फार्मा किसी भी ड्रग के फार्माकोलॉजिकल एक्शन को पे अफेक्ट करे, ठीक, एंड टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करे, वो हमारे किस में आते हैं, फार्माकोडायनेमिक drug interaction में। अब इसमें तीन टाइप के हमको देखने को मिलते हैं इंटरेक्शन। पहला होता है आपका सिनर्जिस्टिक, सिनर्जिस्टिक जो कि हमने बताया कि आपको बाद में बताएंगे, तो ये यहाँ पे है सिनर्जिस्टिक Interaction, एंड आपका एंटागोनिस्ट, ठीक, antagonist drug interaction, and last आपका है drug interaction due to neurotransmitter neurotransmitter uptake, ठीक। यहाँ पे मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है, आपको नोट्स में पूरा मिल जाएगा। न्यूरोट्रांसमीटर अपटेक, ये एन है, ये टी है, ठीक। मतलब यहाँ पे फार्माकोडायनेमिक में तीन हमको देखने को मिलते हैं, synergistic, antagonist and drug interaction due to neurotransmitter uptake uptake. अब फ्रेंड्स सिनर्जिस्टिक इंटरेक्शन क्या होता है कि जब दो कम कॉम्बिनेशन ऑफ ड्रग हम लेते हैं, उसमें क्या होता है कि मान लीजिए कोई ए ड्रग है, कोई बी ड्रग है, इन दोनों को हम कंबाइन लिए। अब जो इन दोनों कंबाइन लेने के बाद जो इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन का इफेक्ट है वो इन दोनों से ज़्यादा रहता है, ठीक।
मतलब कि अगर हम इंडिविजुअली इसको लें या इंडिविजुअली इसको लें तो इन दोनों का फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट का एक्शन कम रहेगा सिवाय इन दोनों के कॉम्बिनेशन के लेने से। ठीक, मतलब समझे, अगर एक सिंपल एग्जांपल की बात करें तो अगर एक एस्पिरिन होता है जो कि आप जानते हैं पेन पेन रिलीवर होते हैं, ये पेन किलर होते हैं, इसको हम कैफीन के साथ दें, कैफीन भी वैसे पेन किलर होता है, अगर हम एस्पिरिन को कैफीन के साथ कॉम्बिनेशन दें, ठीक फ्रेंड्स, तो क्या होगा कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन पेन किलर वाले जो एक्शन है उसको और अच्छा बना देगा। ठीक, मतलब अगर हम एस्पिरिन को इंडिविजुअली लिखाते हैं तो कम पेन किलर पेन रिलीवर होगा सिवाय इन दोनों के कॉम्बिनेशन के। ठीक फ्रेंड्स, ये आपका था सिनर्ज, इस, इसी इफेक्ट को बोलते हैं सिनर्जिस्टिक इफेक्ट। ठीक, मतलब कि आ, क्या होता है कि जब हम दो कॉम्बिनेशन ड्रग को लेते हैं उसका इफेक्ट उसके इंडिविजुअली से ज़्यादा होता है। ठीक, सिंपली सा ये है। अब आता है एंटागोनिस्ट drug interaction. इसका मतलब क्या होता है कि एक an interaction between the two or more drug opposite effect, मतलब दो या दो, अब इसमें क्या था, बढ़िया इफेक्ट दे रहा था, लेकिन अब इसमें क्या होगा कि जब दो दो कॉम्बिनेशन में ड्रग हम लेंगे इन दोनों का अपोजिट इफेक्ट दे देगा, मतलब ये दोनों कॉम्बिनेशन लिए, कॉम्बिनेशन में लिए पेन किलर के लिए, अब इसका उल्टा इफेक्ट कोई साइड इफेक्ट दे दिया। ठीक, तो वहाँ पे होगा antagonist drug interaction. And last है आपका drug interaction due to neurotransmitter uptake, मतलब कोई न्यूरोट्रांसमीटर अपटेक वाले हम ड्रग लेते हैं उसके कारण कोई drug interaction होता है। ठीक फ्रेंड्स, तो ये था आपका फार्माकोडायनामिक drug interaction. तो ये था फ्रेंड्स आपका यहाँ पे इसका क्लासिफिकेशन हो गया। अब लास्ट आता है method for detecting drug interaction. ठीक, अब अगर इसकी बात करें हम method for detecting drug interaction की बात करें तो फ्रेंड्स दो टाइप के अलग अलग दो टाइप के मेथड होते हैं किसी भी drug interaction को डिटेक्ट करने के लिए। पहला आपका आता है फार्म फार्माकोविजिलेंस, दूसरा आपका आता है एपिडेमियोलॉजिकल। कौन कौन सा फ्रेंड्स? फार्माकोविजिलेंस एंड एपिडेमियोलॉजिकल। अब फार्माकोविजिलेंस में दो टाइप फर्दर कैटेगरी डिवाइड किया गया है, एक स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट एंड दूसरा record linkage study. And epidemiology में आपका case control study and cohort study. ठीक, जिसमें आपको फ्रेंड्स बस ये दोनों आपको पढ़ने हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको ये दोनों पढ़ने हैं। कौन कौन सा देखिए यहाँ दिया है, एक स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट और दूसरा रिकॉर्ड लिंकेज स्टडी। ठीक, हम बाकी इन दोनों के बारे में आपको हल्का सा जानकारी दे देंगे, लेकिन इन दोनों को आपको यहाँ पे डिटेल्स में पढ़ना होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम बात करते हैं फार्माकोविजिलेंस के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर हम फार्माकोविजिलेंस की नॉर्मल डेफिनेशन की बात करें तो ये क्या होता है कि ऐसा साइंस या एक्टिविटी होती है जिसमें हम क्या करते हैं कि कोई भी ड्रग की या कोई भी ड्रग से रिलेटेड जो उसके एडवर्स इफेक्ट होते हैं उसके डिटेक्शन के लिए, उसके अंडरस्टैंडिंग के लिए, उसके प्रिवेंशन के लिए एंड उसके असेसमेंट के लिए हम क्या करते हैं उसमें स्टडी करते हैं। ठीक, मीन्स अगर हम डिफरेंस एक एग्जैक्टली डेफिनेशन की बात करें अकॉर्डिंग टू डब्ल्यू एच ओ, तो हम कह सकते हैं according to W H O the pharmacovigilance is defined as the science and activity relating to the detection, assessment, understanding and prevention of adverse effect और any other medicine related related problem. मतलब कोई भी मेडिसिन है उससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो रही है या एडवर्स इफेक्ट हो रहा है उसमें उसके बारे में क्या करते हैं, डिटेक्शन करते हैं, उसका असेसमेंट करते हैं एंड प्रिवेंशन करते हैं इसमें, इसमें फार्माकोविजिलेंस में। ठीक, जो कि इंडस्ट्री इंडस्ट्री में आप देखेंगे इसका एक अलग से होता है कैटेगरी, ठीक। तो अब ये फार्माकोविजिलेंस फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड किया हमने बताया कौन कौन सा, spontaneous case report and record linkage study. अब स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, किसी भी ड्रग के पोस्ट मार्केटिंग मार्केटिंग सर्विलेंस के इसको हम ऑब्टेन करते हैं। ये जो रिपोर्ट होता है किसी भी ड्रग के पोस्ट मार्केटिंग सर्विलेंस के बाद ये रिपोर्ट हमको मिलता है। एंड ये रिपोर्ट सबसे पहले फ्रेंड इंट्रोड्यूस हुआ था 1960 में, ठीक। इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था 1960 में। एंड फ्रेंड्स इस रिपोर्ट में क्या होता था, क्या होता है कि इसमें डाटा कलेक्ट करते हैं जो कि एडवा A D R and D I, मतलब एडवर्स ड्रग रिएक्शन या drug interaction के जो वॉलंटियर होते हैं उनके हम क्या करते हैं, डाटा को कलेक्ट करते हैं इसमें। अब जब ये डाटा कलेक्ट कर, करते हैं तो इसका मतलब ये एक चीज़ और प्रोवाइड करेंगे हमको, एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं ये रिपोर्ट किसके लिए, serious and unpredicted drug reaction, मतलब कोई भी ड्रग का जो कोई सीरियस एंड अनप्रिडिक्टेड रिएक्शन होता है उसका एक इन्फॉर्मेशन भी ये प्रोवाइड करते हैं, ठीक। एंड साथ ही साथ अगर इसके डिफिनेशन की बात करें एग्जैक्ट, तो ये एक सिस्टम होता है जिसमें क्या होता है कि एडवर्स ड्रग क्या होता है कि ये a system whereby case report और of adverse drug event are voluntarily submitted by the health professional and pharmaceutical companies to the National Pharmacovigilance Centre. इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, इस स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट में क्या होता है कि जो हेल्थ प्रोफेशनल होते हैं या फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती है, ये क्या करते हैं किसी भी ड्रग के drug adverse drug event volunteer का एक डाटा सबमिट करते हैं किसको, जो हमारे फार्माकोविजिलेंस के जो सेंटर होते हैं, नेशनल सेंटर होते हैं उनको, ठीक, किसमें, स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट में। तो ये था आपका स्पॉन्टेनियस केस रिपोर्ट। अब आता है आपका रिकॉर्ड लिंकेज स्टडी। अब रिकॉर्ड लिंकेज की बात करें तो इसको इसको इंट्रोड्यूस किया था सबसे पहले उन्नीस सौ छियालीस में, किसने किया था, हर्बर्ट एल डन ने, ठीक, हर्बर्ट एल डन ने इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था इसके बारे में, रिकॉर्ड लिंकेज स्टडी के बारे में। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि किसी भी पेशेंट के लाइफ के बारे में एक रिकॉर्ड मेंटेन होता है किसी भी प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे, ठीक। कोई पेशेंट आया है उसका पर्सनल लाइफ के बारे में, पर्सन के कोई पेशेंट के पर्सनल लाइफ के बारे में एक रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है और बाकी इसमें कुछ नहीं होता है फ्रेंड्स, यही होता है इसमें रिकॉर्ड लिंकेज स्टडी में, ठीक। और उसको रिकॉर्ड करना भी, भी जरूरी होता है क्योंकि फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, कभी भी जरूरत पड़ सकती है उस रिपोर्ट की, ठीक। अब आता है नेक्स्ट आपका, हम ये दोनों आपको इसमें पढ़ने थे। एंड फ्रेंड्स इसके दो टाइप होते हैं, रिकॉर्ड लिंकेज स्टडी के दो टाइप होते हैं। एक आपका होता है डिटर्मिनिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज, दूसरा आपका होता है प्रोबेबिलिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज। ये आपके दो टाइप के होते हैं, एक डिटर्मिनिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज, एक आपका आता है प्रोबेबिलिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज, ठीक फ्रेंड्स।
अब डिटर्मिनिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज में क्या होता है फ्रेंड्स कि इसमें रिकॉर्ड किया जाता है किसी कंपनी की आईडी नंबर हो गया, जैसे आपका सोशल सिक्योरिटी नंबर हो गया, ये सब इसमें रिकॉर्ड किया जाता है। बाकी प्रोबेबिलिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज में क्या किया जाता है कि दो डिफरेंट डिफरेंट डाटा से कोई रिकॉर्ड करके कोई नया रिकॉर्ड बनाया जाता है, ठीक। कोई डिफरेंट डिफरेंट इन्फॉर्मेशन उसको कंबाइन करके कोई नया डाटाबेस रिकॉर्ड बनाया जाता है, वो आता है आपके प्रोबेबिलिस्टिक रिकॉर्ड लिंकेज में, ठीक। अब आता है एपिडेमियोलॉजी, जो कि हमने बताया कि आपको नहीं पढ़ना, लेकिन आपको यहाँ पे हल्का हल्का जानकारी यहाँ पे हम आपको दे दे रहे हैं। अब एपिडेमियोलॉजिकल में फ्रेंड दो टाइप का है, एक आपका केस कंट्रोल स्टडी, दूसरा आपका है कोहार्ट स्टडी। अब केस कंट्रोल स्टडी में क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें दो अलग अलग ग्रुप होते हैं जिनको आपस में कंपेयर किया जाता है, ठीक। पहला ग्रुप आपका होता है जो कोई डिजीज़ या कंडीशन के अंडर स्टडी में हो, ठीक, मतलब कोई एक ग्रुप है जिसके जो डिजीज़ जिसके पास मतलब कोई डिजीज़ हो उसमें, ठीक, और दूसरा ग्रुप है जिसमें कोई डिजीज़ ना हो, ठीक। इन दोनों का आपस में कंपेयर में स्टडी किया जाता है, ठीक। एंड दूसरा नेक्स्ट आपका है कोहार्ट स्टडी, इसमें क्या होता है कि ये लॉगरिथम टाइप की स्टडी होती है, ठीक फ्रेंड्स। तो ये था आपका फ्रेंड्स drug interaction, ठीक। ये आपका ये जो ये वाला टॉपिक है adverse drug reaction, ये वाला, ये वाला आपका समाप्त हो गया है, ठीक। अगर फ्रेंड्स आपको यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कोई अगर कहीं पे आपको समस्या कोई दिक्कत कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you and take care.